आज का हमारा practical है to verify malice law ठीक है अब यह हमारा lamping house है इसके सामने हमारा यह coaxial polaroid है और यह हमारी circular table है और इसमें एक glass लगा हुआ है ठीक है इसके बाद हमारा यह है analyzer analyzer में आप देख सकते हैं 0 से लेके 360 तक angle denote है और यह जो glass plate है इसके नीचे जो circular table है इस पर भी आप देख स होते हैं 0 से लेकर 90 तक angle आपके note है ठीक है हमारे lamping house से unpolarized light निकल रही है जो की बीच में लगे analyzer को सेट करना है किसी एंगिल पर जिस पर current maximum हो माल लीजिए मेरे हाँ पर मेरे इस अपरेटर्स में maximum current मुझे मिल लगी है 230 डिगरी पर 230 डिगरी पर जो maximum current है हमारे पास वो आ रही है 137 ठीक है तो मैंने reading में नोट कर रखिए बन 37 ठीक है इस तरीके से एक table बनेगी आपकी angular position है आपकी analyzer की 230 डिगरी और relative angle है आपका zero maximum current आ रही है हमारी 10 डिगरी मैंने rotate कर लिया और analyzer जो की मेरा 230 पर है इसे भी मुझे 10 डिगरी rotate करना है अब हम आप मीटर में current नोटिस करेंगे अब देख सकते हम current थोड़ी सी कम हो गई है maximum value इसकी 135 तक है लगभग 135 और 130 बन 30 के बीच में लगभग bury कर रही है हम देख सकते है एक्चली यह जो practical है यह dark room में होगा क्योंकि अगर हम यहाँ करते हैं तो इसे light की वज़े से थोड़ी सी current एक्स्ट्रा आएगी ठीक है तो हमारी जो current की reading है लगभग लगभग 134 बन 35 इसके आसपस आ रही है तो यह reading हम इसमें note कर लेंगे